नमस्कार दोस्तों, आप सभी देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अमेठी ब्लॉग और मैं हूं अंकुर तिवारी। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आपने इस समय क्लिक किया है यूट्यूब चैनल अमेठी ब्लॉग। दोस्तों, हम आपको बता रहे हैं पशुपालन विभाग में एक भर्ती निकल के आई है 2020-21 की। तो इसके बारे में जो है हम आपको जितनी भी वैकेंसियां निकलती हैं और भी बहुत सारी चीज़ों की जानकारी मैं अपने यूट्यूब चैनल से लगातार आप लोगों के लिए जो है देता रहता हूँ। तो दोस्तों आइए इस भर्ती के बारे में बात करते हैं। विज्ञापन संख्या इसका है, सबसे पहले समझ लीजिए, ये जो है भर्ती जो है पशु भारतीय पशुपालन निगम लिमिटेड में आई हुई है और जिसकी विज्ञापन संख्या है पाँच बी पी एन एल दो हज़ार बीस इक्कीस, आप देख सकते हैं ऊपर। और अब सबसे पहले जो है पढ़ते हुए चलते हैं और सारी बातें बताएंगे हम आपको, कितने पद हैं, क्या हैं, कितना शुल्क है, सारी चीज़ें। तो निगम द्वारा राष्ट्रीय स्तर पर पशुपालकों एवं किसानों की सामाजिक आर्थिक प्रगति के उद्देश्य से डेयरी फार्म, बकरी फार्म, कड़कनाथ पोल्ट्री, मुर्गी फार्म जैसे विभिन्न योजनाओं के लिए आवासीय कौशल विकास प्रशिक्षण प्रदान कर रोजगार के प्रति अग्रसर किया जाना है। निगम द्वारा उपरोक्त योजनाओं के क्रियान्वयन व संचालन के लिए ग्रामीण परिवेश के शिक्षित बेरोजगार व पशुपालक, कृषि क्षेत्र में करियर बनाने वाले रुचि रखने वाले युवाओं से आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। इसमें क्रम संख्या पहला है जो है, पहला जो पद है, भर्ती जो है आई हुई है वो प्रशिक्षण नियंत्रण अधिकारी की है और पद इसमें है 33, आयु सीमा जो है 25 से 45 साल और जो इसकी आवेदन शुल्क रहेगी वो नौ सौ चौवालीस रुपये है और मासिक वेतन जो मिलेगा वो इक्कीस हजार सात सौ रुपये मिलेगा। दूसरा जो है पद है प्रशिक्षण प्रभारी का, इसके लिए दो सौ सतासी पद हैं और आयु सीमा है 21 से 40 वर्ष। आवेदन शुल्क जो है वो आठ सौ सत्ताईस छब्बीस रुपये और मासिक वेतन जो मिलेगा अगर आप इसमें सेलेक्ट होते हैं तो अट्ठारह हजार पाँच सौ रुपये। और तीसरी भर्ती है प्रशिक्षण समन्वयक की, इसमें जो है पाँच सौ चौहत्तर वैकेंसी है और 21 से 40 साल जो है एज और फीस है इसकी सात सौ आठ रुपये और इसकी में अगर आप सिलेक्ट होते हैं तो पंद्रह हजार छह सौ रुपये आपको पर मंथ मिलेगा। चौथी भर्ती है प्रशिक्षण सहायक की, जो अट्ठाईस हजार सात सौ पद हैं और इसमें 18 से 40 वर्ष के लोग जो है भर सकते हैं फॉर्म और आवेदन शुल्क है इसका पाँच सौ साठ रुपये, नब्बे रुपये और बारह हजार आठ सौ रुपये इसकी वैकेंसी जो है, मतलब इसमें जो है मासिक वेतन रहेगा बारह हजार आठ सौ। तो दोस्तों और भी इसमें चीज़ें हैं, तो हम आपको बता दें कि ये वैकेंसी के लिए आप भारत के किसी भी कोने से आप भर सकते हैं फॉर्म। इसमें जो है कोई राज्य की प्रतिबंध नहीं है कि आप इसी राज्य से भर सकते हैं, पूरे भारत से लोग भर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं फॉर्म को। तो भारत सरकार के नियमानुसार आवेदन शुल्क में 18% जीएसटी शामिल है। लक्ष्य की प्राप्ति न होने पर मासिक वेतन का नियमानुसार अनुपातिक भुगतान किया जाएगा। और ऑनलाइन आवेदन पत्र में सम, समस्त वांछित सूचना अंकित करें। आवेदन भरने से पूर्व विज्ञप्ति को ध्यानपूर्वक पढ़ लें। कोई सूचना गलत या अपूर्ण भरने पर आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा, जिसकी जिम्मेदारी स्वयं आवेदक की होगी। तो विशेष चीजें इसमें उन्होंने लिखा है कि अगर आप फॉर्म भरते समय, अप्लाई करते समय कोई चीज गलत लिख देते हैं, नाम, पता, एड्रेस, तो आपका फॉर्म जो है वो स्वीकार नहीं किया जाएगा और रद्द कर दिया जाएगा तथा आपकी जो भी आप पैसा जमा करेंगे वो खराब जाएगा। तो इसलिए जो है सही से अगर आप इसमें भरें तो ठीक ठाक आप भरें और आप इसके पात्र हों तभी भर सकते हैं। अब पात्रता की हम बात करते हैं तो प्रशिक्षण नियंत्रण अधिकारी के लिए भारत में विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय से किसी भी विषय में स्नातो स्नातकोत्तर होना चाहिए। उसके बाद पशुपालन कृषि क्षेत्र में डेयरी फार्म, बकरी फार्म, कड़कनाथ पोल्ट्री, मुर्गी फार्म प्रशिक्षण कार्य में अनुभव रखने वाले आवेदक को चयन में प्राथमिकता दिया जाएगा। कहने का मतलब पशुपालन के क्षेत्र से है अगर हैं, कृषि क्षेत्र में, डेयरी फार्म में, बेकरी फार्म में अगर आप कुछ कर रहे हैं, मुर्गी फार्म में, तो आपको ज़्यादा प्राथमिकता दी जाएगी उन व्यक्तियों के अपेक्षा जो एकदम कुछ भी नहीं कर रहे हैं उनसे। अगर आप कुछ pashupalan vibhag में हैं और कुछ कर रहे हैं पहले से, तो आपको जो है ज़्यादा जो है वरीयता दी जाएगी। उसके बाद हम बात करते हैं भारत में प्रशिक्षण प्रभारी के लिए। भारत में विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय में से किसी भी विषय में स्नातक होना चाहिए और कौशल विकास प्रशिक्षण में प्रवेश दिलवाने कार्य में अनुभव रखने वाले आवेदक को चयन में प्राथमिकता दी जाएगी। और तीसरा जो भर्ती है प्रशिक्षण समन्वयक की, इसमें भारत में किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड संस्था से किसी भी विषय में बारहवीं उत्तीर्ण होना चाहिए। और कहने का मतलब किसी भी जो है मान्यता प्राप्त बोर्ड से आप बारहवीं उत्तीर्ण हो तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। और कौशल विकास प्रशिक्षण में प्रवेश दिलवाने कार्य में प्रवेश रखने वाले आवेदक को चयन में प्राथमिकता दी जाएगी। अब चौथी भर्ती की बात करते हैं प्रशिक्षण सहायक की। तो भारत में किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड संस्था से किसी भी विषय में जो है दसवीं उत्तीर्ण होना चाहिए और कौशल विकास प्रशिक्षण में परामर्श प्राप्त करने व प्रवेश दिलवाने क्षेत्र में अनुभव रखने वाले आवेदक को चयन में वरीयता दी जाएगी। अब बात करते हैं अन्य सेवाएँ। स्वास्थ्य निगम में रिक्त पदों पर भर्ती के लिए उम्मीदवार अच्छे मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य का होना चाहिए। कहने का मतलब जो फॉर्म अप्लाई कर रहा है उसका मानसिक और शारीरिक दोनों रूप से स्वस्थ होना बहुत ही जो है अनिवार्य है। और उसके बाद चरित्र निगम में सीधी भर्ती के लिए आवेदन का चरित्र प्रमाण पत्र जो है वो चरित्र उत्तम होना चाहिए।
चोरी डकैती या फिर किसी प्रकार के एफआईआर नहीं होने चाहिए उसके नाम। और दूसरी श्रेणी में कार्य के लिए जिला स्तर पर निगम की डेयरी फार्म, बकरी फार्म, कड़कनाथ पोल्ट्री, मुर्गी फार्म परियोजना में आवासीय कौशल विकास प्रशिक्षण की आमजन में प्रचार प्रसार करना जो है काम होगा। निगम की उपरोक्त परियोजनाओं के बारे में शिक्षित बेरोजगार व कृषि पशुपालन क्षेत्र में रुचि रखने वाले युवाओं को जागरूक करना होगा। लक्ष्य तीसरे में देखिए, प्रशिक्षण प्रभारी की सहायता से आवासीय कौशल विकास प्रशिक्षण में आपके जिले की प्रति तहसील न्यूनतम 120 मासिक प्रवेश दिलवाना होगा। उसके बाद इसी तरीके जो है काम है आप लोगों के रहेंगे और सबके काम जो है दिए दिए गए हैं। आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करके आप अच्छी तरीके से पढ़ सकते हैं और अगर आपको सही लगता है तो आप जो है भारतीय पशुपालन निगम लिमिटेड में आप अप्लाई कर सकते हैं। और इस वैकेंसी के बारे में आपके क्या ख्याल हैं आप हमको ज़रूर बताइएगा। और उसके बाद में आपको एक और बात बता दें कि हस्ताक्षर अपलोड करने के लिए, हस्ताक्षर अपलोड करने के लिए अन्य किसी व्यक्ति के द्वारा हस्ताक्षर मान्य नहीं होगा, केवल जे पी ई जी प्रारूप का स्वीकार किया जाएगा। और फोटो फाइल का आकार जो है 20 केबी से 50 केबी तक ही होना चाहिए। प्रवेश के समय आवेदक के समस्त अपलोड हस्ताक्षर से मेल खाने चाहिए, अन्यथा आवेदक अयोग्य ठहराया जा सकता है। तो आपके जो भी फोटो हो वो 20 केबी से 50 केबी के बीच में होना चाहिए और ऑनलाइन ही इसमें जो है अप्लाई कर सकते हैं आप। तो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगती है वैकेंसी तो आप जितने भी बेरोजगार हैं वो भर सकते हैं, लेकिन फॉर्म भरने से पहले अच्छी तरीके से फॉर्म को पढ़ लीजिए और जानकारी आपको जब अच्छी लगे तभी आप भरिए, क्योंकि जब आप संतुष्ट हो जाएं और ये समझ लें कि हाँ ये भर्ती सही है, इसमें कोई फ्रॉड नहीं, तब आप भर सकते हैं। और दोस्तों मिलते हैं हम अगले वीडियो में। और हमारा वीडियो आपको कैसा लगा, हमारे द्वारा दी गई जानकारियां आपको कैसी लगती हैं, उससे पहले हम एक बात और बता के जाना चाहते हैं कि दोस्तों जितने भी लोग हमें देखते हैं, जानते हैं, सबको मैं बता दूं कि मैं लगातार ऐसे ही जो वीडियो आप लोगों के सामने अब जो है भर्तियों के, अगर आप लोग कहें तो मैं जो है डेली एक भर्ती के बारे में जो है आप लोगों को बताता रहूंगा, क्योंकि जाग यहाँ पर भारत में सबसे ज़्यादा समस्या है कि लोगों को वैकेंसियाँ आती हैं और पता नहीं चलती और लोग पहले से ही अप्लाई कर देते हैं और जो गांव क्षेत्र से हैं इन लोगों को इसका लाभ नहीं मिल पाता और जानकारी के अभाव में ये लोग बेचारे फॉर्म भरने से वंचित रह जाते हैं। तो इसलिए हम सोच रहे हैं कि सभी लोगों को एक वैकेंसी के बारे में हम डेली बताएं अपने यूट्यूब चैनल से। तो दोस्तों हमारा ये विचार आपको कैसा लगा, अगर आप हमारे साथ ला, लगातार लास्ट तक वीडियो में जुड़े रहे तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और आप ये जरूर बताइए कि हम क्या डेली जो है एक वैकेंसी के बारे में आप लोगों के साथ जो है एक वीडियो जो है आप लोगों को डेली दें।
इसके बारे में आप लोग ज़रूर बताइएगा। अगर आप लोग कमेंट में जो है बताते हैं हमको कि डेली जो है एक वैकेंसी के बारे में जो है नई वैकेंसी के बारे में बताइए, तो मैं आप लोगों के लिए ज़रूर एक वीडियो बना के अपने यूट्यूब चैनल से दूंगा। मैं था अमेठी उत्तर प्रदेश से अंकुर तिवारी और आप देख रहे थे दोस्तों यूट्यूब चैनल अमेठी ब्लॉग। अब आप हमको दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगले वीडियो में। दे-, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।